हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Reasoning King पर समीर सर के साथ। जी हाँ, तो फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट टॉपिक यानी कि हम लोग partnership चैप्टर को देख रहे थे और क्वेश्चन हम लोग टेन तक ऑलरेडी देखे हैं, इसे टू भी कंटिन्यू करने जा रहे हैं। आप चैनल में यदि नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें और आप वीडियोस को एंड तक देखें। तो फ्रेंड्स हम लोग partnership में हम लोग सबसे पहले बेसिक कंसेप्ट को समझे, वो ये है कि partnership कहते किसे हैं। तो partnership जिसमें दो या दो से अधिक आदमी मिल करके किसी बिजनेस को स्टार्ट करते हैं उसे partnership का बिजनेस कहा जाता है। यहाँ पे क्या-क्या चीज़ आता है, हम लोगों को कौन-कौन सा कैरेक्टर आता है, तो सबसे पहले हम लोग का आएगा टाइम आएगा, कैपिटल आएगा और प्रॉफिट आएगा। तो इसमें कंडीशन ये है फ्रेंड्स कि यदि कोई दो या दो से अधिक लोग कुछ पैसा लगाता है लेकिन समय जो है सभी का अगर इक्वल रहे, तो यदि अगर समय अगर इक्वल रहता है तो कैपिटल का जो रेशियो बनेगा वही प्रॉफिट का रेशियो कहलाता है, जो कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था। दूसरा चीज, यदि अगर कैपिटल बराबर है और टाइम अगर अलग-अलग है तो टाइम का ही रेशियो जो है वह प्रॉफिट का रेशियो कहलाता है। और तीसरा चीज मैंने बताया था फ्रेंड्स कि यदि टाइम और कैपिटल दोनों अलग-अलग है और प्रॉफिट भी अलग-अलग है तो वैसे केस में हम लोग एक रिलेशन निकाले थे, वो ये है कि सी वन गुना टी वन बटा सी टू गुना T two equals to P one by P two. तो फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से मैं इस चीज़ को लिख दे रहा हूँ और उसके बाद मैं क्वेश्चन को आगे की ओर लेकर बढ़ रहा हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग देख रहे थे partnership। Partnership में सबसे पहले देखिए कि हम लोग का यदि टाइम और हम लोग टाइम इक्वल होगा तो कैपिटल का रेशियो ही प्रॉफिट का रेशियो होगा, और यदि हम लोग का कैपिटल इक्वल है तो टाइम का रेशियो ही प्रॉफिट का रेशियो होगा। लेकिन यदि टाइम, कैपिटल और प्रॉफिट तीनों अलग-अलग होगा तो रिलेशन क्या बनेगा। तो वैसे केस में आपको बताए थे फ्रेंड्स, यहाँ पे सी वन गुना टी वन बटा सी टू गुना टी टू इक्वल्स टू होता है P one by P two. ये कब होता है फ्रेंड्स? ये तब होता है जब तीनों अलग-अलग होता है। तो फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहे हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ग्यारह में लिखा गया कि ए, बी और सी ने एक लघु व्यापार आरंभ किया। ए, बी और सी, ए है, बी है और सी है, ये तीन लोग हैं जो एक बिजनेस को स्टार्ट किया है। और लिखा गया ए ने व्यापार में निवेशित हुई कुल पूंजी में एक बट्टा पाँच का योगदान दिया। यानी एक बट्टा पाँच का योगदान देने का मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स कि नीचे वाला जो भाग है, नीचे वाला जो भाग है ये मेरा टोटल भाग कहलाएगा। टोटल कितना है? टोटल कैपिटल फाइव है, जिसमें ए जो है एक रुपया लगाता है। ए कितना लगाया फ्रेंड्स? ए लगाया है एक रुपये। ए जो है एक रुपये लगाया है।
आगे लिखा गया कि बी और सी ने बराबर योगदान दिया। तो जब ए जो है अगर एक रुपया अगर लगा दिया है तो इसमें बचा कितना है, तो इसमें बचा हम लोग का चार रुपया। तो ये दोनों बराबर योगदान दिया, मतलब ये दो रुपया दिया होगा और ये भी दो रुपया दिया होगा, मतलब इस तरह से टोटल हम लोग का ये पाँच रुपया हो जाता है। ये पाँच रुपया था कैपिटल, जिसमें ए जो है एक रुपया दिया और ये दोनों बराबर लगाया, मतलब ये दो दो रुपया दिया। आगे लिखा फ्रेंड्स को वर्ष के अंत में बावन सौ रुपया का टोटल प्रॉफिट हुआ, यानी टोटल प्रॉफिट दिया गया, टोटल प्रॉफिट जो है, टोटल प्रॉफिट दिया गया है फ्रेंड्स कि हम लोग का ये बावन सौ रुपया हुआ, बावन सौ रुपया हुआ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे टाइम के बारे कुछ लिखा गया नहीं है, तो मैंने पहले भी बताया कि यदि समय के बारे कुछ लिखा नहीं रहे या समय अगर बराबर रहे तो हम लोग कैपिटल का जो रेशियो होगा वही प्रॉफिट का रेशियो कहलाएगा। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे हम लोग का प्रॉफिट का रेशियो का काम करेगा और टोटल प्रॉफिट दिया गया है तो रेशियो को ऐड कर डिवाइड करेंगे, यानी हम लोग इसको फाइव से डिवाइड देंगे। फाइव से अगर डिवाइड देंगे तो फाइव वन ज़ा फाइव हो जाएगा और फिर हम लोग का यानी कि पाँच दूनी पाँच चौके बीस, यानी कि हम लोग को हो जाएगा एक हज़ार चालीस। तो फ्रेंड्स हमसे क्या पूछा जा रहा कि सी का लाभ में हिस्सा कितना था, सी का वैल्यू कितना होगा, तो इससे मल्टीप्लाई कर देंगे फ्रेंड्स वन जीरो फोर जीरो, मतलब हो जाएगा हम लोग का टू जीरो एट जीरो, यानी कि दो हज़ार अस्सी रुपये ये सी का प्रॉफिट कहलाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व में लिखा गया कि ए और बी ने कोई साझादा, कोई साझेदारी का कार्य जो है फाइव इस टू सिक्स के अनुपात में पूंजी लगाकर करता है। ए है और बी है, ये कैपिटल लगाता है, किस रेशियो में लगाता है फ्रेंड्स, तो लिखा गया फाइव इस टू सिक्स के रेशियो में कैपिटल लगाता है और बिजनेस को शुरू करता है। आठ महीने बाद ए अपने को इस कार्य से हटा लेता है। आठ महीने बाद, आठ महीने बाद जो है फ्रेंड्स ये ए जो है इस बिजनेस से निकल जाता है। तो आठ महीने बाद अगर निकला है तो आठ महीने तक ये बिजनेस में रहा, और जब आठ महीने तक इस बिजनेस में रहा होगा तो आठ महीने का इसका कुछ प्रॉफिट आया होगा। यदि उन्हें फाइव इस टू नाइन के अनुपात में लाभ हुआ, यानी कि ये हम लोग का ये प्रॉफिट का जो रेशियो दिया गया फ्रेंड्स, ये हमको लिखा गया कि फाइव इस टू नाइन के अनुपात में, फाइव इस टू नाइन के अनुपात में क्या हुआ, इसका प्रॉफिट मिला। तो बी ने कितने, बी ने अपनी पूंजी कितने महीनों तक लगाई रखी, यानी बी का पूंजी जो है कितना महीने तक लगा रहा फ्रेंड्स, ये हमको दिया हुआ नहीं। तो फ्रेंड्स हम बोल सकते हैं कि ये आठ महीने तक रहा तो इसका कुछ यहाँ पे प्रॉफिट होगा। और यहाँ पे हम लोग का ये हम लोग का कैपिटल, हम लोग का कैपिटल दिया गया लेकिन टाइम दिया हुआ नहीं है, और प्रॉफिट का रेशियो दिया गया। मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे कैपिटल अलग अलग है, टाइम का पता नहीं है, लेकिन प्रॉफिट भी क्या है, ये अलग अलग है। तो फ्रेंड्स मैंने बताया यदि कैपिटल, टाइम और प्रॉफिट यदि अलग अलग हो तो वैसे केस में एक रिलेशन बताए हैं, वो क्या होता है, तो सी वन गुना टी वन बट्टा सी टू गुना टी टू इक्वल्स टू होता P one by P two. यहाँ पे हम लोग वैल्यू को पुटअप करेंगे फ्रेंड्स, और जो चीज़ हम लोग को मिसिंग है वो वैल्यू हम लोग को निकल जाएगा। यानी हम बोल सकते हैं कि सी वन तो सी वन हो गया फाइव, टी वन हो गया एट, सी टू हो गया सिक्स, टी टू हमको पता नहीं है, बराबर P one by P two यानी फाइव बाई नाइन होगा। यानी कि हम लोग फाइव फाइव कट जाएगा, हम लोग कट कर सकते हैं टू से फोर टाइम्स में, टू से थ्री टाइम्स में, और थ्री से काटेंगे थ्री थ्री ज़ा नाइन। इसलिए हम लोग ये बॉक्स का जो वैल्यू आएगा फ्रेंड्स, ये जो बॉक्स का वैल्यू आएगा ये हम लोग हो जाएगा चार तिया बारह महीना, ये चार तिया बारह महीना। तो हमसे क्या पूछा गया फ्रेंड्स, तो हमसे पूछा गया कि बी जो है व्यापार में कितने महीने तक रहा, तो बोलेंगे ये बारह महीना रहा है। थर्टीन काफी अच्छा क्वेश्चन लिखा गया। क्या लिखा फ्रेंड्स कि ए तथा बी जो है एक व्यवसाय में हिस्सेदार है और ए ने पंद्रह महीने तक कुल पूंजी का इतना हिस्सा लगा करके निवेश किया। यानी ए और बी जो है, ए और बी किसी बिजनेस को स्टार्ट किया है और कुल पूंजी का, कुल पूंजी का एक बटा चार हिस्सा, तो एक बटा चार हिस्सा फ्रेंड्स मैंने पहले ही बोला कि नीचे का जो भाग होगा ये टोटल कैपिटल कहलाएगा, टोटल कैपिटल कहलाएगा, जिसमें ए जो है, जिसमें ए कितना लगाया तो एक रुपया लगाया, मतलब चार रुपया में एक रुपया लगाया, कौन लगाया तो ए लगाया, चार रुपया में एक रुपया ए लगाया। लेकिन कितने महीने तक लगाया फ्रेंड, तो ये फिफ्टीन महीने तक लगा कर रखा, ये पंद्रह महीने तक लगा के रखा है, ठीक है। तो कैपिटल है और ये टाइम है तो इसका कुछ प्रॉफिट आएगा। अब फिर बोला कि और बी को और है ना बता कि इतना हिस्सा निवेश किया और बी को लाभ का, बी को लाभ का दो बट्टा तीन हिस्सा प्राप्त हुआ। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ प्रॉफिट का जो रेशियो दिया गया है तो प्रॉफिट का रेशियो लिखा गया है कि बी को जो है प्रॉफिट में दो बट्टा तीन हिस्सा प्राप्त हुआ। इसका मतलब क्या हुआ कि टोटल प्रॉफिट, टोटल प्रॉफिट हम लोग का ये टोटल प्रॉफिट, ये टोटल प्रॉफिट तीन रुपया हुआ, जिसमें, जिसमें एक, जिसमें बी को कितना मिला फ्रेंड्स, तो बी को मिला है दो रुपया, यानी कि बी को जो है प्रॉफिट में, बी को प्रॉफिट में दो रुपया मिला है। तो अगर प्रॉफिट टोटल तीन रुपये का था, दो रुपया अगर बी को मिला तो ए को कितना प्रॉफिट मिला, एक रुपया। इसी तरह कैपिटल में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे टोटल कैपिटल हम लोग का फोर था, उसमें से एक किसने लगाया तो ए लगाया, तो शेष किसने लगाया था, शेष लगाया बी। कितना लगाएगा फ्रेंड, तो यहाँ तीन लगाएगा, क्योंकि टोटल चार कैपिटल था, उसमें एक लगाया ए तो तीन लगाएगा बी, ऐसा कुछ है। तो हमसे बोला गया कि बी की पूंजी का उपयोग कितने अवधि तक रहा, लेकिन यहाँ पे बी के बारे में ये टाइम दिया हुआ नहीं कि कितना समय तक बिजनेस में रहा है, जिसका वैल्यू को पूछ रहा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे भी हम बोल सकते हैं कि कैपिटल हम लोग का अलग-अलग दिख रहा, टाइम के बारे में पता नहीं है, लेकिन हम लोग का प्रॉफिट भी अलग-अलग है। यानी ऐसे केस में हम लोग एक रिलेशन जानते हैं, वो क्या है कि सी वन गुना टी वन बट्टा सी टू गुना T two equals to P one by P two. ये रिलेशन हम लोग को पता है P one by P two. यहाँ पे वैल्यू को पुटअप कर देंगे फ्रेंड्स, यानी हम बोल सकते हैं तो सी वन, तो सी वन हो गया वन, टी वन कितना हो गया फिफ्टीन बाई सी टू कितना हो गया तो थ्री है, और टी टू के बारे पता नहीं है, बराबर P one by P two यानी वन बाई टू। इसको कट कर सकते हैं, थ्री से काटेंगे फाइव टाइम्स में हो जाएगा, यानी ये बॉक्स का जो वैल्यू आएगा ये हम लोग का हो जाएगा टेन मंथ्स, यानी कि ये हम लोग का फिफ्टीन मंथ्स रहा तो ये बॉक्स का जो वैल्यू आ गया कितना आया फ्रेंड्स, ये टेन मंथ्स आया। तो हमसे क्या पूछा गया, हमसे यही पूछा गया कि बी की पूंजी का उपयोग कितने महीने तक हुआ, तो बोलेंगे ये दस महीना, और यही मेरा फाइनली आंसर होगा। फोर्टीन में लिखा गया, बोला ए ने पैंतालीस हजार रुपया निवेश करके व्यापार आरंभ किया। ए जो है, ए जो है पैंतालीस हजार रुपया लगा था, पैंतालीस हजार, पैंतालीस हजार रुपया करके बिजनेस शुरू किया। और कुछ समय पश्चात जो है बी चौवन हजार रुपया का निवेश करके उसके साथ साझेदार बन गया। कुछ समय बाद जो है फ्रेंड्स ये बी आया और बी जो है कितना लगाया, तो बी के बारे लिखा गया कि ये फिफ्टी फोर थाउजेंड लगाया, फिफ्टी फोर थाउजेंड लगाया, और ये भी इसके साथ बिजनेस में शामिल हो गया। ये कितने समय बाद आया ये हमको पता नहीं है। फिर बोला कि यदि व्यापार में होने वाले लाभ को वर्ष के अंत में, वर्ष के अंत में, तो वर्ष के अंत का मतलब होता है फ्रेंड्स एक साल का ड्यूरेशन, यानी एक साल के अंत में, तो एक साल का अंत अगर है, एक साल का ड्यूरेशन अगर है, तो एक के बारे अगर कुछ नहीं बोला तो ये एक साल पूरा रहेगा। लेकिन यहाँ पे ये कितने समय बाद आया ये हमको पता नहीं है, कितने समय बाद आया, यानी एक साल का ड्यूरेशन में कितने समय बाद आया ये हमको पता नहीं है, मतलब ये कितना महीना तक रहा होगा ये भी हमको पता नहीं है। लेकिन इनके एक वर्ष के अंत में उनका जो प्रॉफिट हो रहा, प्रॉफिट का जो रेशियो है वो हम लोग को दिया गया है, ये टू इज टू वन का प्रॉफिट हो रहा, टू इज टू वन का प्रॉफिट हो रहा। तो फ्रेंड्स हम लोग बोला गया तो कितने महीने के बाद बी व्यापार में साझेदार बना था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग को क्या देखने को मिल रहा, यहाँ पे कैपिटल अलग-अलग है, टाइम के बारे में पता नहीं है, अब प्रॉफिट भी हम लोग का अलग-अलग है। तो यहाँ पे भी हम लोग बोल सकते हैं, सबसे पहले इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, तीन जीरो, इसका तीन जीरो कट जाएगा। अगर तीन से और अगर काट दे या नौ से काट दे तो नौ पचे पैंतालीस हो जाएगा और नौ छक्के चौवन हो जाएगा, ऐसा कुछ हो जाएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं ऐसे केस में जब टाइम, कैपिटल और प्रॉफिट अलग-अलग होगा तो वैसे केस में हम लोग क्या निकलेगा, एक रिलेशन सी वन गुना टी वन बट्टा सी टू गुना T two equals to P one by P two.
यहाँ पे हम लोग वैल्यू को पुटअप करेंगे, यानी हम बोल सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पे हम लोग क्या हो जाएगा, तो सी वन, सी वन बोल सकते हैं फाइव हो गया, टी वन हम लोग का ये बारह हो गया, सी टू हम लोग का सिक्स है और टी टू हम लोग का कितना हो गया तो हम लोग का ये पता नहीं है, बराबर P one by P two, तो पी वन कितना हो गया फ्रेंड टू और पी टू कितना हो गया वन। सिक्स से काटेंगे ये टू टाइम्स में कट जाएगा और ये टू टू आपस में कट जाएगा, मतलब बॉक्स का वैल्यू कितना आ गया फ्रेंड, तो बॉक्स का वैल्यू आ गया फाइव, यहाँ पे ये महीना है तो ये आएगा फाइव मंथ्स। मतलब ये हुआ कि ये पाँच महीना तक इस बिजनेस में इतना पैसा लगा के रहा। अब फ्रेंड्स हमसे ये पूछा जा रहा है कि बिजनेस में कितने महीने बाद आया, तो फ्रेंड्स बोल सकते हैं एक साल का ड्यूरेशन है, बिजनेस कितने महीने का ड्यूरेशन है, एक साल का ड्यूरेशन है, जिसमें अगर ये पांच महीना अगर रहा है, बी अगर पांच महीना अगर रहा तो वो कितने महीने बाद आया होगा, तो बोलेंगे सात महीने बाद आया, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि एक वर्ष बराबर एक वर्ष बराबर होता है, एक वर्ष बराबर होता है बारह महीना। अब बारह महीने में अगर ये पांच महीना अगर रहा है, मतलब सात महीने बाद आया, सात महीने बाद, सात महीने बाद आया होगा, सात महीने बाद। तो फ्रेंड्स हम लोग का आंसर हो जाएगा सात महीने बाद, यही मेरा फाइनली आंसर कहलाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, देखिए फिफ्टीन में क्या लिखा गया फ्रेंड्स, बोला गया कि ए ने चालीस हजार रुपया से एक व्यापार शुरू किया। ए जो है ये ए है, ए जो है ये चालीस हजार रुपया लगाया, चालीस हजार रुपया लगाया और एक बिजनेस शुरू किया। फिर बोला दो महीने बाद बी भी उसमें साठ हजार रुपये के साथ शामिल हो गया। दो महीने बाद बी जो है, बी जो है ये दो महीने बाद आया, दो महीने बाद, दो महीने बाद आया और ये भी जो है साठ हजार रुपये लगाया और बिजनेस में क्या हो गया, शामिल हो गया, ठीक है। और फिर बोला कि सी भी कुछ समय के बाद आया, सी भी जो है, सी भी जो है कुछ समय बाद आया है, कितना समय बाद आया ये पता नहीं है, लेकिन एक लाख बीस हजार रुपया ये भी लगाए, एक लाख बीस हजार रुपया ये भी लगाया है, और कुछ समय बाद आया ये पता नहीं है। आगे लिखा कि वर्ष के अंत में, वर्ष के अंत मतलब होता है एक साल का अंत, एक साल का ड्यूरेशन। तो एक साल का ड्यूरेशन अगर है तो फ्रेंड्स हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे ए जो है ये बारह महीना रहेगा, ए कितना रहेगा बारह महीना। इसके बाद अगर बी को अगर देखा जाए तो बी जो है एक साल का ड्यूरेशन में अगर दो महीने बाद अगर आया है तो ये रहेगा दस महीना, कितना रहेगा दस महीना। और सी के बारे में अगर हम बात करेंगे फ्रेंड तो सी कितना महीना रहा ये हमको पता नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये नहीं लिखा कितने महीने बाद आए, तो वो कितना महीना रहा ये हमको मालूम नहीं है। लेकिन फिर बोला गया कि वर्ष के अंत में कुल लाभ जो है तीन लाख पचहत्तर हजार हुआ, यानी कि टोटल प्रॉफिट, ये टोटल जो प्रॉफिट हुआ, टोटल प्रॉफिट, टोटल प्रॉफिट तीन लाख पचहत्तर हजार हुआ, तीन लाख पचहत्तर हजार टोटल प्रॉफिट तीन लाख पचहत्तर हजार हुआ, तीन लाख पचहत्तर हजार, जिसमें ए बी सी तीनों का प्रॉफिट है। और इसमें बोला गया कि तीन लाख पचहत्तर हजार में सी को अपने हिस्से का डेढ़ लाख रुपया मिला, यानी सी को जो है डेढ़ लाख रुपया प्रॉफिट के तौर पे मिलता है, सी को डेढ़ लाख रुपया प्रॉफिट के तौर पे मिलता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे टोटल प्रॉफिट में अगर हम सी का प्रॉफिट माइनस कर देंगे तो ए और बी का प्रॉफिट बचेगा, जिसको हम पहले माइनस कर लेते हैं, यानी ये माइनस कर लेंगे हम लोग। तो यहाँ पे माइनस अगर करेंगे तो हम लोग बचेगा इस तरह से दो लाख पच्चीस हजार बचेगा, जो किसका वैल्यू बताएगा फ्रेंड, तो ये हम लोग बताएगा ए प्लस बी का प्रॉफिट होगा। ये किसका प्रॉफिट होगा, ए प्लस बी का प्रॉफिट होगा। तो हम लोग यहाँ पे ए प्लस बी का अगर प्रॉफिट है तो किसका कितना प्रॉफिट ये भी देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि हम लोग का सबसे पहले प्रॉफिट के रेशियो यहाँ से निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, ये चार जीरो और ये चार जीरो आपस में कट जाएगा। फिर यहाँ पे कट करेंगे हम लोग तो बोल सकते हैं छः से अगर काटेंगे, छः से छः दूनी बारह, दो बार में कटेगा, और फिर यहाँ दो से काटेंगे तो यहाँ पे ये पाँच बार में कटेगा। यानी प्रॉफिट का जो रेशियो आया फ्रेंड्स यहाँ पे इसका फोर आया और यहाँ पे इसका फाइव आया। ये किस चीज का रेशियो आया फ्रेंड्स, तो ये प्रॉफिट का रेशियो आया। अच्छा, प्रॉफिट का अगर रेशियो आया है, टोटल प्रॉफिट दिया गया, तो रेशियो क्या करेंगे, एड करके डिवाइड देंगे, मतलब नाइन से डिवाइड देना पड़ेगा। तो नाइन से अगर डिवाइड देंगे तो हम लोग को ये कट जाएगा कितने बार में, तो नौ से काटेंगे, नौ दूनी अठारह, चार बचा नौ पचे पैंतालीस, यानी कि पच्चीस हजार बार में कट गया। कितने बार में कट गया फ्रेंड्स, पच्चीस हजार बार में। यानी हम बोल सकते हैं यहाँ पे ए का जो प्रॉफिट होगा इसको हम लोग पच्चीस हजार से मल्टीप्लाई करेंगे। पच्चीस हजार से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा एक लाख, पच्चीस चौके सौ और पच्चीस चौके सौ और triple zero one two three, यानी एक लाख रुपया प्रॉफिट मिला किसको, ये मिला ए को। अब बी का प्रॉफिट अगर देखेंगे फ्रेंड्स, अगर बी का प्रॉफिट देखेंगे तो इससे गुना करना पड़ेगा, यानी इससे अगर गुना करेंगे हम लोग two five zero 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 पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और triple zero one two three, ये हो गया हम लोग का बी का प्रॉफिट, ये हो गया हम लोग का ए का प्रॉफिट, ये हो गया हम लोग का बी का प्रॉफिट, और ये हो गया हम लोग का फ्रेंड्स ये सी का प्रॉफिट। तो हम लोग को यहाँ पे निकालना सी का टाइम। सबसे पहले हम सी का टाइम निकालने जा रहे हैं। तो सी का टाइम कैसे निकलेगा फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिए कैपिटल अलग अलग है, यहाँ पे हम लोग का टाइम भी पता नहीं चल रहा, प्रॉफिट भी हम लोग का अलग अलग आ गया। तो बोलेंगे सी वन गुना टी वन बटा सी टू गुना T two equals to P one by P two, ऐसा कुछ बोल सकते हैं फ्रेंड्स। ये वाला कंसेप्ट को यूज कर लेंगे किसमें, इन दोनों में। इसको सी वन मान लिए, इसको इसको सी टू मान लिए, इसको टी वन इसके टी टू मान लिया, और इसका प्रॉफिट का जो रेशियो पी वन और पी टू मान लिए। तो यहाँ पे बोल सकते हैं फ्रेंड्स कि इसका इसका कैपिटल कितना है, ये साठ हजार है, ये साठ हजार हो गया।
इसका टाइम कितना है, तो ये हम लोग का ये टेन मंथ्स है, टेन मंथ्स है। और यहाँ पे इसका कैपिटल कितना हो गया फ्रेंड्स, एक लाख बीस हजार है, एक लाख बीस हजार। और इसका हम लोग का टाइम कितना है ये हमको पता नहीं है, लेकिन हम लोग प्रॉफिट का जो रेशियो है, इसका प्रॉफिट है हम लोग का, इसका बी का प्रॉफिट है एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख पच्चीस हजार। और सी का जो प्रॉफिट है फ्रेंड्स वो है एक लाख पचास हजार, एक लाख पचास हजार। तो यहाँ से हम लोग क्या निकाल सकते हैं फ्रेंड्स, ये बॉक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो बॉक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, तो ये बॉक्स का वैल्यू अगर आप निकालिएगा तो ये जीरो जीरो आपस में कट जाएगा, पच्चीस से काटेंगे पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और पच्चीस छः के डेढ़ सौ हो जाएगा। फिर यहाँ पे फोर टाइम जीरो, ये फोर टाइम जीरो आपस में कट जाएगा। छः से काटेंगे तो ये दो बार में कट जाएगा, और यहाँ फाइव से काटेंगे तो ये टू टाइम्स में कट जाएगा, और ये टू टू आपस में कट जाएगा। तो फ्रेंड्स क्या हुआ, ये बॉक्स का जो वैल्यू है, बॉक्स का वैल्यू कितना है, सिक्स मंथ्स। बॉक्स का वैल्यू कितना है फ्रेंड्स, ये सिक्स मंथ्स है। ये आंसर अभी नहीं हुआ, यहाँ पे ये वाला जो वैल्यू मेरा निकला कितना महीने निकला, ये छह महीने निकला। लेकिन क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा रहा फ्रेंड्स, हमसे पूछा जा रहा कि बी के व्यापार में सम्मिलित होने के कितने महीने बाद सी व्यापार में शामिल हुआ, यानी कि बी जब व्यापार में शामिल हुआ उसके कितने महीने बाद सी आया बिजनेस में। तो यहाँ पे सबसे पहले देखें कि बी जो है रहा कितना महीना, तो बी रहा हम लोग का दस महीना, क्योंकि एक साल का ड्यूरेशन में अगर ये दो महीने बाद आया है, मतलब बी जो है बिजनेस में दस महीना रहा और सी जो है बिजनेस में छह महीना रहा। मतलब क्या हुआ कि सी जो है चार महीने बाद आया, यानी कि दस में से अगर हम छह को माइनस करेंगे तो चार महीने बाद आएगा। यानी हम बोल सकते हैं इसलिए जो है, इसलिए ten minus six equals to four months, four months बाद, यानी चार महीने बाद जो है सी बिजनेस में शामिल हुआ होगा, और यही मेरा फाइनली आंसर होगा। देखिए सिक्सटीन में क्या लिखा हुआ है, बोला ए तथा बी ने क्रमशः बीस हजार और पंद्रह हजार रुपये करके निवेश करके एक व्यापार शुरू किया। यहाँ पे ए है, ए है और बी है, ए और बी, जो बीस हजार रुपये लगाया, ये बीस हजार रुपये लगाया है, बीस हजार रुपये लगाया है, और यहाँ पे ये पंद्रह हजार रुपये लगाया, ये पंद्रह हजार रुपये लगाया। और क्या क्या फ्रेंड्स, ये बिजनेस को स्टार्ट कर दिया। छह महीने पश्चात सी भी आता है, छह महीने बाद, यानी कि छह महीने बाद, सिक्स मंथ्स बाद, छह महीने बाद, छह महीने बाद जो है सी भी बीस हजार रुपया लगाया और उसके साथ बिजनेस में शामिल हो गया, बिजनेस में शामिल हो गया। फिर बोलता है व्यापार आरंभ होने के दो वर्ष के बाद, यानी कि दो साल का ड्यूरेशन है फ्रेंड्स, तो दो साल बाद जो है टोटल पच्चीस हजार रुपये का लाभ हुआ। टोटल प्रॉफिट, ये टोटल प्रॉफिट जो हुआ फ्रेंड्स, टोटल प्रॉफिट टोटल प्रॉफिट कितना हुआ तो हमको लिखा गया पच्चीस हजार रुपया का प्रॉफिट हुआ, टोटल प्रॉफिट हुआ पच्चीस हजार रुपया। तो फ्रेंड्स टोटल प्रॉफिट पच्चीस हजार रुपया हुआ, दो साल का ड्यूरेशन है, तो दो साल का ड्यूरेशन में हम बोल सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे ये कितना महीना रहा होगा तो ये चौबीस महीना रहा होगा, बी कितना महीना रहा होगा तो ये भी चौबीस महीना रहा होगा, लेकिन सी कितना महीना रहा होगा फ्रेंड्स तो हम बोल सकते हैं चौबीस महीना में छः महीना माइनस हो जाएगा, मतलब बोलेंगे यहाँ पे ये रहा होगा अठारह महीना, अठारह छः चौबीस। तो इस तरह से हम लोग ये टोटल प्रॉफिट है और यहाँ पे इसको अगर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ये प्रॉफिट का रेशियो आ जाएगा। तो हमसे क्या पूछा जा रहा, तो बी का हिस्सा यानी लाभ में बी का हिस्सा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले प्रॉफिट का हम लोग रेशियो निकाल लेते हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पे ये हम लोग का तीन जीरो इधर तीन जीरो, इसका तीन जीरो और इसका तीन जीरो आपस में कट जाएगा। फिर हम लोग पाँच से कट कर देते हैं, पाँच से चार बार में, पाँच से तीन बार में और फिर पाँच से कट जाएगा ये चार बार में। आगे अगर देखा जाए तो फिर हम लोग काटेंगे छः से, छः से छः चौका चौबीस यानी चार बार में कटेगा। यहाँ पे अगर देखेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे बोलेंगे छः से छः चौका चौबीस, ये भी हम लोग का चार बार में कटेगा। और इसको अगर देखेंगे फ्रेंड्स तो बोलेंगे छः से छः तीन अठारह, ये हम लोग का थ्री टाइम्स में कटेगा। इस तरह से आगे यहाँ फिर कट जाएगा, ये फोर, ये फोर और ये फोर कट जाएगा। तो प्रॉफिट का जो रेशियो आएगा फ्रेंड्स यहाँ पे हो जाएगा four is to three is to three. ये हम लोग का क्या आ गया, तो प्रॉफिट का रेशियो आ गया। और टोटल प्रॉफिट दिया गया तो रेशियो को ऐड करके डिवाइड देंगे, यानी कि तीन तीन छः छः चार दस, यानी कि दस से डिवाइड देंगे तो हम लोग कितने बार में कटेगा फ्रेंड्स, तो ये हम लोग पच्चीस सौ बार में कटेगा। कितने बार में कटेगा, पच्चीस सौ बार में। तो हमसे पूछा जा रहा कि बी का हिस्सा लाभ में कितना है, तो बी का प्रॉफिट का रेशियो कितना फ्रेंड्स दिख रहा, थ्री दिख रहा, यानी इससे हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे टू फाइव और डबल जीरो, पच्चीस या पचहत्तर और डबल जीरो, सात हजार पाँच सौ। मतलब बी का जो प्रॉफिट होगा फ्रेंड्स वो कितना होगा, सात हजार पाँच सौ, और यही फाइनली आंसर कहलाएगा। सेवनटीन, सेवनटीन में लिखा गया, बोला है कि ए तथा बी ने क्रमशः इतना रुपया लगा करके व्यापार शुरू करता है। एक बिजनेस है फ्रेंड जिसमें ए है और बी है, और ये पैसा कितना लगाता है, तो ए लगाता है दस हजार चार सौ, दस हजार चार सौ रुपया लगाया, और बी जो है चौदह हजार तीन सौ रुपया लगाया, चौदह हजार तीन सौ रुपया लगा करके बिजनेस को शुरू किया, बिजनेस को शुरू किया। फिर बोला कि चार महीने बाद सी भी आता है, चार महीने बाद सी जो है चार महीने बाद, चार महीने बाद आया, चार महीने बाद आया, चार महीने बाद आया, और ये नौ हजार एक सौ रुपया लगा, ये नौ हजार एक सौ रुपया लगा करके बिजनेस में शामिल हो गया। यदि वर्ष के अंत में, वर्ष के अंत मतलब होता है फ्रेंड्स एक साल का ड्यूरेशन, एक साल का अंत, तो एक साल के अंत में अगर हम बोलेंगे तो इसके बारे में कुछ लिखा गया नहीं है, मतलब ये टोटल बारह महीना रहेगा। बी के बारे में भी लिखा गया नहीं, मतलब ये भी टोटल बारह महीना रहेगा, लेकिन सी जो है ये बारह महीना नहीं रहेगा क्योंकि ये चार महीने बाद आया है, तो ये आठ महीना ही रहेगा, ठीक है। और हम लोग को क्या है कि वर्ष के अंत में टोटल प्रॉफिट दिया गया, ये टोटल प्रॉफिट, टोटल प्रॉफिट हम लोग को दिया गया, टोटल प्रॉफिट दिया गया, कितना दिया गया फ्रेंड्स, तो ये हमको लिखा गया कि ग्यारह हजार ग्यारह हजार तीन सौ साठ रुपये का टोटल प्रॉफिट हुआ। तो हम लोग जानते हैं कि टोटल प्रॉफिट दिया गया तो यहाँ प्रॉफिट का रेशियो से डिवाइड देंगे, यानी इसमें प्रॉफिट का रेशियो निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे दो जीरो, इसका दो जीरो और इसका दो जीरो कट कर देंगे, और अगर कट रहा तो काट देंगे, चार से काटेंगे दो बार में, चार से तीन बार में, फिर चार से कट करेंगे तीन बार में, और कटेगा फ्रेंड्स तो कितने बार में कटेगा हम लोग का बोल सकते हैं, अगर हम लोग तेरह से काट देंगे तो तेरह से कट जाएगा, तेरह सत्ती इक्यानवे, तेरह अट्ठी एक सौ चार हो जाएगा, फिर तेरह से काटेंगे तेरह कम तेरह, तेरह कम तेरह हो जाएगा, फिर तेरह से काटेंगे तेरह सत्ती इक्यानवे, तेरह सत्ती इक्यानवे, ऐसा कुछ हो रहा फ्रेंड्स। और यदि कटेगा तो हम लोग फिर काटेंगे, लेकिन अब हम लोग को नहीं लग रहा कि ये कटेगा, दो से ये कट रहा है, ये नहीं कट रहा, ये नहीं कट रहा, मतलब यहाँ पे कितना आया फ्रेंड्स हम लोग का, तो यहाँ पे आठ या चौबीस, प्रॉफिट का जो रेशियो आया वो इस तरह से आ रहा थर्टी थ्री, और यहाँ पे आ जाएगा ये हम लोग का ये फोर्टीन, ये हम लोग का प्रॉफिट का रेशियो बना। अब हम लोग जानते हैं कि सम दिया गया रहेगा तो रेशियो को ऐड करके डिवाइड देंगे, चार तीन सात, सात और चार, सात चार ग्यारह के एक हाथ में बचा एक, यानी कि दो तीन पाँच, पाँच और दो सात। अब ये कितने बार में कटेगा फ्रेंड, तो ये देखना पड़ेगा हम लोगों को ये कितने बार में कट रहा। तो यहाँ पे हम लोग अगर डिवाइड देंगे one one three six divide by seventy one, यानी एक बार में अगर देंगे तो सेवेंटी वन यानी कि टू आएगा, और यहाँ पे हम लोग को हो गया कितना, ग्यारह में से सात गया चार और सिक्स, यानी फिर कितने बार में कटेगा फ्रेंड, तो ये सिक्स बार में, यानी एक सौ साठ बार में कटेगा। कितने बार में कटेगा, एक सौ साठ बार में पूरी तरह से कट जा रहा। तो फ्रेंड्स हमसे पूछा गया कि लाभ में सी का हिस्सा बताइए, तो सी का प्रॉफिट का रेशियो कितना दिख रहा फ्रेंड्स, फोर्टीन है, इसको हम लोग वन सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो आएगा वही वैल्यू कहलाएगा। सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ के चार, हाथ में बचा छः, सोलह कम सोलह, सोलह और छः बाईस, बाईस और एक जीरो, यानी कि दो हजार दो सौ, यानी कि दो हजार दो सौ चालीस रुपया, यही हम लोग का सी का प्रॉफिट फाइनली कहलाएगा। एटीन, देखिए एटीन में क्या लिखा गया कि पी क्यू व आर साझेदारी में एक व्यापार शुरू किया, पी है, क्यू है और आर है, एक बिजनेस शुरू किया साझेदारी में, और यदि उनके निवेशों के समय का अनुपात यानी कि टाइम का रेशियो दिया गया फ्रेंड, टाइम का रेशियो कितना दिया गया है, two is to three is to six, ये हम लोग का टाइम का रेशियो दिया गया। और फिर बोला वह लाभ के भागों का अनुपात और प्रॉफिट का भी रेशियो दिया गया, कितना दिया गया फ्रेंड्स, तो हम लोग लिखा गया four is to फाइव इज टू यहाँ पे हम लोग का ये सिक्स दिया गया। तो हमसे पूछा जा रहा कि पी क्यू आर का कैपिटल का रेशियो बताना है। तो फ्रेंड्स हम लोग जानते हैं, हम लोग क्या जानते हैं कि हम लोग एक चीज जानते हैं रिलेशन के सी वन गुना है ना, टाइम को अगर कैपिटल से गुना करें तो क्या आएगा फ्रेंड्स, प्रॉफिट आएगा। और यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि कैपिटल अगर निकालना हो तो प्रॉफिट बाय क्या हो जाएगा, टाइम हो जाएगा, यानी कि ऐसा हम लोग कुछ जानते हैं। तो यहाँ पे हम लोग कैपिटल अगर निकालना हो तो हम लोग का प्रॉफिट को किससे डिवाइड देना पड़ेगा, तो हम लोग को टाइम से देना पड़ेगा, मतलब बोलेंगे फोर बाई टू हो जाएगा। इधर अगर देखेंगे तो फाइव बाई थ्री हो जाएगा, और इधर अगर देखेंगे फ्रेंड तो सिक्स बाई सिक्स हो जाएगा। यानी कि यहाँ का जो वैल्यू आएगा ये हो जाएगा हम लोग का टू, यहाँ का वैल्यू आ जाएगा फ्रेंड्स फाइव बाई थ्री, और यहाँ का वैल्यू आ जाएगा वन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि इसको भी हम लोग थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं और इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्यों? क्योंकि नीचे वाला जो हम लोग का डिनोमिनेटर जो है उसको हटाना है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये आपस में कट जाएगा, यानी कि हम लोग का जो कैपिटल का जो रेशियो बनेगा वो हो जाएगा six is to five is to three, ये मेरा कैपिटल का रेशियो कहलाएगा। नाइनटीन में लिखा कि राघव है, राघव है, सुमन है और लिखा गया नरेंद्र है, ये नरेंद्र है जो कैपिटल लगाता है। कैपिटल जो है one by two is to one by three is to one by four, यानी इस रेशियो में ये लोग कैपिटल लगाता है चार महीने बाद। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो हम लोग को वैल्यू जो दिया गया है ये हम लोग का फ्रैक्शन में है, कैपिटल किसमें है, फ्रैक्शन में है। तो फ्रैक्शन को हटाने के लिए क्या करें कि नीचे वाला वैल्यू का एलसीएम लेंगे, मतलब किसका, तो यहाँ पे बोलेंगे दो, तीन और चार का लेंगे एलसीएम, ये एलसीएम लेंगे। इसका एलसीएम कितना आएगा फ्रेंड्स, तो एलसीएम आ जाएगा हम लोग का ये बारह, एलसीएम कितना आ जाएगा बारह। तो क्या करेंगे, इसको भी हम लोग बारह से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको भी बारह से मल्टीप्लाई कर देते हैं और इसको भी बारह से मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्यों? क्योंकि फ्रैक्शन को हमको हटाना है। तो हम बोलेंगे टू से काटेंगे सिक्स टाइम्स में, इसका कैपिटल सिक्स कहलाएगा, थ्री से काटेंगे फोर टाइम्स में, इसका कैपिटल फोर कहलाएगा, और इसको काटेंगे थ्री टाइम्स में, यानी इसका कैपिटल कहलाएगा थ्री। ये कैपिटल हो गया। फिर बोला चार महीने बाद राघव अपनी पूंजी का आधा भाग निकाल लेता है, चार महीने बाद। तो फ्रेंड्स चार महीने बाद निकाला, मतलब चार महीने तक ये पूंजी रहेगा और चार महीने बाद आधा पूंजी निकाल लेता है। तो आधा पूंजी अगर निकालेगा तो बचेगा कितना, तीन, क्योंकि छह रुपया था, अब तीन रुपया बचा, आधा भाग निकाल लिया, निकाल लेता है। और उसके आठ महीने बाद, यानी कि चार महीना इधर गया और आठ महीने, यानी टोटल एक साल का ड्यूरेशन हो गया। तो एक साल बाद जो है टोटल प्रॉफिट, ये टोटल प्रॉफिट टोटल जो प्रॉफिट है, टोटल प्रॉफिट हम लोगों को दिया गया है, कितना दिया गया है, टू जीरो टू फोर रुपया होता है। तो हमसे पूछा जाता है बताइए कुल लाभ में राघव का भाग कितना होगा, राघव का प्रॉफिट कितना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक साल का अगर ड्यूरेशन है तो ये चार महीने बाद, यानी कि चार महीने बाद ये सारा आधा कैपिटल निकालता, तो ये जो कैपिटल रहा, ये जो तीन रुपये का जो कैपिटल है, एक साल के ड्यूरेशन में चार महीना अगर यहाँ रहा है तो हम लोग का आठ महीना यहाँ पे रहेगा, जबकि इसके बारे कुछ नहीं बोला गया और इसके बारे में कुछ नहीं बोला गया, तो टोटल बारह महीना रहेगा। यानी इसमें अगर हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे छः चौका चौबीस हो जाएगा, इधर भी आठ या चौबीस हो जाएगा, यानी कि हम लोग को हो जाएगा, इन दोनों को ऐड करेंगे चौबीस प्लस चौबीस यानी हो जाएगा फोर्टी एट, और यहाँ पे हो जाएगा हम लोग को फोर इंटू ट्वेल्व, इधर हो जाएगा थ्री इंटू ट्वेल्व, यानी इसको हम लोग कट कर लेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे हो जाएगा हम लोग को फोर्टी एट, और इधर हम लोग को हो जाएगा यानी फोर इंटू ट्वेल्व, और इधर हो जाएगा थ्री इंटू ट्वेल्व। इसको थोड़ा छोटा कर लेंगे, रेशियो हम लोग का आ जाएगा, तो बारह से काटेंगे ये कट जाएगा आपस में, बारह चौके अड़तालीस, फिर कट करेंगे फ्रेंड्स तो अब यहाँ पे कट नहीं होगा, यानी कि हो जाएगा रेशियो क्या है four is to four is to three, ये हम लोग का रेशियो आया। अब यहाँ पे सम दिया गया तो रेशियो को ऐड करके डिवाइड देंगे, चार चार आठ तीन ग्यारह, ग्यारह से अगर डिवाइड देंगे फ्रेंड्स तो कितने टाइम्स में कटेगा, तो बोलेंगे ग्यारह कम ग्यारह, बचा कितना नाइन टू हो गया, ग्यारह आठ अट्ठासी, बचा कितना तो अट्ठासी चार बचा, ग्यारह चौके चौवालीस, यानी कि वन एटी फोर टाइम्स में कटा। तो फ्रेंड्स हमसे क्या पूछा जा रहा, तो कुल लाभ में राघव का भाग बताना, ये राघव का वैल्यू बताना, राघव का वैल्यू बताना। इससे हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे वन एट फोर से, मतलब बोलेंगे चार चौके सोलह, छः में एक हो जाएगा, और आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और एक तैंतीस के तीन हाथ में चार तीन, और चार कम चार और तीन सात, यानी कि सात सौ छत्तीस रुपया का प्रॉफिट होगा किसको, राघव को, और यही फाइनली आंसर कहलाएगा। देखिए ट्वेंटी में लिखा गया कि एक साझा कारोबार में बी की पूंजी ए से आधी है, यानी बी है और एक ए है, तो बी का जो पूंजी है, बी का जो कैपिटल है वो ए के कैपिटल से आधा है। मतलब अगर ये चार रुपये अगर लगाता है तो बी जो है वह दो रुपये लगाता है, ये दो रुपये लगाता है। ये किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है, ये कैपिटल के बारे में बात कर रहा है। फिर आगे लिखा गया कि यदि आठ महीने बाद बी ने अपनी आधी पूंजी निकाल ली, आठ महीने बाद, आठ महीने बाद का मतलब हुआ कि आठ महीने तक ये जो है रहा और इसके बाद आधी पूंजी निकाल लिया, मतलब दो रुपया में एक रुपया क्या कर लिया फ्रेंड्स, ये निकाल लिया। तो अब इसके पास कैपिटल कितना बचा, एक रुपया।
निकाल ली और उसके दो महीने बाद, यानी कि ये आठ महीना हुआ और आठ महीना और दो महीना बाद, यानी दस महीने बाद, दस महीने बाद जो है ए ने अपनी वन बाई फोर पूंजी निकाल ली। यानी कि ये दस महीने बाद, ये दस महीने बाद जो है ये ए जो है अपने वन बाई फोर पूंजी निकाल लिया। वन बाई फोर का मतलब होता है फ्रेंड्स, वन बाई फोर का मतलब होता है कि चार रुपया है उसमें एक रुपया क्या कर लिया, वो निकाल लिया। तो उसका कैपिटल कितना था, चार था, उसमें से एक रुपया निकाल लिया, यहाँ पे एक रुपया ये निकाल लिया, तो अब उसके पास कितना बचा फ्रेंड्स, ये तीन रुपया बचा। और आगे लिखा गया तो ए और बी का लाभ का अनुपात कितना होगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ऐसा क्या है कि हम लोग का टाइम जो है, टाइम हम लोग का यहाँ पे लिखा गया है ना, हम लोग का लिखा गया इस तरह से आठ महीने बाद ए ने बी ने अपने आधी पूंजी निकाल लिया और उसके दो महीने बाद ए ने अपने वन फोर्थ पूंजी निकाल ली, तो ए और बी का लाभ का अनुपात। फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग का टाइम के बारे में लिखा गया नहीं है, मतलब टाइम हम लोग एक साल मान के चलते, तो एक साल में अगर हम देखेंगे, एक साल में अगर ये आठ महीने तक अगर ये दो रुपया रहा, उसके बाद एक रुपया निकाल लिया, फिर एक रुपया जो बचा है ये इसका लास्ट चार महीना तक चलेगा, क्योंकि आठ और चार बारह महीना का ड्यूरेशन हो जाएगा। और इसका अगर दस महीना तक रहा, उसके बाद दस महीने बाद एक रुपया निकाल लिया, इसका जो रेस्ट जो कैपिटल है ये इसका लास्ट दो महीना बचेगा। तो इस तरह से हमसे पूछा जा रहा कि ए और बी का जो है, ए और बी का जो है हम लोग का प्रॉफिट का रेशियो बताना है। तो हम बोल सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पहला जो है आठ दुना सोलह हो जाएगा, क्योंकि दो रुपया रहा था आठ महीने तक, तो आठ दुना सोलह रुपया इधर हो जाएगा और चार रुपया इधर हो जाएगा, यानी चार रुपया इधर हो जाएगा, यानी इसका टोटल बीस रुपया का प्रॉफिट बताएगा। और इसका अगर हम देखेंगे तो दस चौके चालीस रुपया इधर हो जाएगा, दस चौके चालीस इधर हो जाएगा और प्लस यहाँ पे हम लोग का ये छः रुपया हो जाएगा, छः रुपया हो जाएगा, यानी कि इसका फोर्टी सिक्स रुपये का प्रॉफिट बताएगा। लेकिन इसको अगर हम लोग कट करेंगे फ्रेंड, तो इसको कट करेंगे दो से, तो हम लोग ये हो जाएगा टेन हो जाएगा हम, और इधर पे हम लोग कितना हो जाएगा फ्रेंड, तो यहाँ पे हम लोग को हो जाएगा ये ट्वेंटी थ्री, इस तरह से। तो हम लोग का बी का जो प्रॉफिट हुआ, बी का जो प्रॉफिट हुआ वो हम लोग का प्रॉफिट का रेशियो दस आया और ए का प्रॉफिट का रेशियो हम लोग का ट्वेंटी थ्री आया। हमसे पूछा जाता है ए और बी का लाभ का अनुपात, तो ए और बी का, इसलिए ए और बी का अगर पूछ रहा फ्रेंड्स, ए और बी का अगर पूछा जा रहा है, ए और बी का अगर पूछा जा रहा, तो ए का जो वैल्यू है वो ट्वेंटी थ्री है और बी का जो वैल्यू है वो हम लोग का टेन है। इसे हम लोग फाइनली आंसर कहलाएगा friend twenty three is to ten, यही मेरा फाइनली आंसर होगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आपने वीडियो को एंड तक देखा है और इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वीडियो को एंड तक देखे हैं और आप इसे लाइक, कमेंट और शेयर करते रहिए ताकि मैं आप लोगों के लिए वीडियो हमेशा बनाता रहूं। चलिए आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया वॉच करने के लिए, thank you.